हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए Gulab Jamun Delight ice cream की रेसिपी लेकर आई हूँ, वो भी बिल्कुल आसान तरीके से और कम सामान में। और जब ये बनकर तैयार हुई तो मुझे भी बिलीव नहीं था कि इतनी ज़्यादा टेस्टी बनेगी। इसका टेस्ट इतना शानदार है कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी। तो चलिए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। Gulab Jamun आइसक्रीम बनाने के लिए सबसे पहले हमने यहाँ पर एक कढ़ाई ली है। इसमें मैं दो कप फुल क्रीम दूध डाल रही हूँ और ये ढाई सौ एम एल का कप है। अगर वेट में नापेंगे तो ये 500 सौ एम एल दूध है। अब हम इसे गैस पर रख देंगे। गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसमें एक उबाल आने की वेट करेंगे। और जब तक हमारा ये दूध उबल रहा है तब तक हमने यहाँ पर ये बोल लिया है। इसमें हमने दो चम्मच cornflour डाला है, या जिसे कॉर्न स्टार्च भी कहते हैं। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसकी जगह अरारोट ले सकते हैं या फिर कस्टर्ड पाउडर भी ले सकते हैं, पर अगर cornflour लेंगे तो ज़्यादा बेटर है। साथ ही इसमें एक चौथाई कप ताज़ा दूध डाल देंगे। आप दूध ताज़ा या ठंडा डालें, गर्म दूध बिल्कुल ना लें। गर्म दूध डालने से इसमें गुठलियाँ बन जाएंगी और इसे मिक्स करना थोड़ा सा मुश्किल होगा। ये cornflour दूध में अच्छे से मिक्स हो गया है और इधर देखिए दूध में भी उबाल आ चुका है। गैस का फ्लेम लो कर देंगे और अब ये cornflour का मिक्सचर हम दूध में डाल देंगे, लेकिन डालने से पहले इसे एक बार फिर से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जो cornflour होता है वो नीचे जाके बैठ जाता है। और अब हम इसे तुरंत ही चला लेंगे, यानी हिला लेंगे इस तरह से। cornflour डालते ही आप नोटिस करेंगे कि दूध बहुत जल्दी से गाढ़ा होना शुरू हो जाता है। cornflour डालने के बाद हम इसे लगातार चलाते रहेंगे और गैस का फ्लेम मैंने मीडियम टू हाई रखा हुआ है और टोटल मैंने इसे चार से पाँच मिनट के लिए पका लिया है। और अब मैं इसमें यहाँ पर 100 ग्राम यानी आधा कप चीनी डाल रही हूँ। आप चाहें तो इसकी जगह आधा कप कंडेंस मिल्क भी डाल सकते हैं, पर क्योंकि चीनी इजीली अवेलेबल होती है तो इसलिए मैं यहाँ पर चीनी का यूज़ कर रही हूँ। और चीनी डालने के बाद हम इसे लगातार चलाते रहेंगे, क्योंकि cornflour और चीनी बहुत जल्दी से नीचे लग जाती है। मैंने इसे मीडियम फ्लेम पर चार से पाँच मिनट के लिए पका लिया है और ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ा हो जाता है, तो बस इससे ज़्यादा हम इसे नहीं पकाएंगे। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हम इसे गैस से नीचे उतार लेंगे। पहले हम इसे रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने देंगे और जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे 15 से 20 मिनट के लिए फ्रीज़र में रख देंगे, ताकि ये मिक्सचर अच्छे से चिल्ड हो जाएगा। यानी बिल्कुल ठंडा करना है हमें, इसे जमाना नहीं है। और जब तक ये मिक्सचर ठंडा हो रहा है तब तक मैंने यहाँ पर ये एक कप चिल्ड whipping cream ली है, यानी बिल्कुल ठंडी है ये। मैंने ट्रॉपिकल की नॉन डेयरी whipping cream ली है, आप किसी भी ब्रांड की ले सकते हैं। और अब हम इसे व्हिप कर लेंगे। व्हिप करने के लिए आप चाहें तो इस तरीके का हैंड विस्क का यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इसमें टाइम बहुत ज़्यादा लगता है, तो इसलिए मैं यहाँ पर इलेक्ट्रिक मिक्सर का यूज़ कर रही हूँ और इसे व्हिप कर लेंगे। और ये देखिए सिर्फ दो मिनट ही हुए हैं और ये जो क्रीम है अच्छे से व्हिप हो चुकी है। इसकी पहचान ये है कि ये देखिए इसमें स्टिफ पीक्स बन रहे हैं और साथ ही अगर मैं इस बोल को उल्टा करती हूँ तो ये क्रीम नहीं गिरती है, तो इट मीन्स ये बिल्कुल परफेक्टली व्हिप हुई है। और अब मैंने ये पांच Gulab Jamun को छोटे टुकड़ों में काट लिया है। अगर आप छोटे Gulab Jamun यूज़ कर रहे हैं यानी मिनी Gulab Jamun, तो आप दस से बारह ले लें।
और ये घर के बने हुए Gulab Jamun हैं, आप चाहें तो बाज़ार से भी ले सकते हैं। और ये Gulab Jamun की रेसिपी मैंने आपके साथ कल ही शेयर की है और इनका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप वहाँ चेक कर सकते हैं। और ये दूध और cornflour के मिक्सचर को हमने फ्रीज़र से निकाल लिया है। देखिए ठंडा होने के बाद ये और गाढ़ा हो गया है। और अब हम इसे व्हिप की हुई क्रीम में डाल देंगे और इसे एक बार दोबारा से अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यानी अच्छे से व्हिप कर लेंगे। और तब तक करेंगे जब तक ये क्रीम के साथ अच्छे से मिक्स नहीं हो जाता। ये बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो चुका है, एकदम स्मूथ बैटर बन चुका है। और अब इसमें दो Gulab Jamun जिसे हमने छोटे टुकड़ों में काट लिया था इसमें डाल देंगे। साथ ही फ्लेवर के लिए एक चौथाई छोटी चम्मच इलायची पाउडर और एक चौथाई छोटी चम्मच ही केवड़ा जल डाल रही हूँ। अगर आपके पास गुलाब जल हो तो आप वो डाल सकते हैं। साथ ही इसमें दो चम्मच Gulab Jamun की चाशनी यानी sugar syrup डाल देंगे। अब इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, यानी कुछ सेकंड्स के लिए अच्छे से व्हिप कर लेंगे। और ये देखिए ये आइसक्रीम का मिक्सचर तैयार हो चुका है, सब कुछ इसमें अच्छे से मिक्स हो गया है। तो अब मैं इसे फॉइल पेपर से कवर कर दूंगी और इसे दो से तीन घंटे के लिए फ्रीज़र में रख दूंगी ताकि ये थोड़ी सी सेमी सेट हो जाएगी। और ये देखिए जब हमारी आइसक्रीम सेमी सेट हो चुकी है तो हम इसे फिर से एक से दो मिनट के लिए व्हिप कर लेंगे। ऐसा करने से आइसक्रीम काफ़ी लाइट और काफ़ी क्रीमी बनती है। अब मैंने यहाँ पर ये एयर टाइट कंटेनर लिया है, इसमें ये आइसक्रीम का मिक्सचर डाल दूँगी। और ये हमने आधा ही डाला है अभी। और इसके बाद हम इसमें कुछ Gulab Jamun के पीसेस डाल देंगे और इसके ऊपर फिर से आइसक्रीम का मिक्सचर डाल देंगे और गार्निश के लिए थोड़े से Gulab Jamun के पीसेस डाल रही हूँ ऊपर। और अब हम इसका ढक्कन लगा देंगे और इसे फ्रीज़र में रख देंगे पूरी रात के लिए ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएगी। और ये जो बाकी का बचा हुआ मिक्सचर है मैं इन्हें इस बोल में डाल रही हूँ। साथ ही इनके ऊपर भी दो दो पीस मैं Gulab Jamun की रख रही हूँ। और अब हम इन्हें फॉइल पेपर से कवर कर देंगे और इन्हें भी पूरी रात के लिए फ्रीज़र में रख देंगे ताकि अच्छे से सेट हो जाएंगी। और ये हमारी Gulab Jamun आइसक्रीम बनकर तैयार हो चुकी है, यानी अच्छे से सेट हो चुकी है। तो अब हम इसे जल्दी से सर्व कर लेते हैं। और ये देखिए हमारी आइसक्रीम कितनी बढ़िया, कितनी अच्छे से सेट हुई है और इसमें से स्कूप्स कितनी आसानी से निकल रहे हैं। और ये जो हमने इसमें Gulab Jamun के पीसेस डाले हैं वो देखने में जितने बढ़िया लग रहे हैं, खाने में उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी हैं। और साथ ही आपको बताना चाहूँगी कि जब मैंने गार्निश के लिए Gulab Jamun डाले थे तो वो अंदर ही सिंक हो गए थे, जिससे ये ऊपर से इसमें Gulab Jamun आपको नज़र नहीं आ रहे थे। लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि जब आप आइसक्रीम को पहले आधे घंटे के लिए फ्रीज़र में रखकर सेट कर लें, उसके बाद आप इसके ऊपर Gulab Jamun गार्निश के लिए डालेंगे तो वो ऊपर ही रहेंगे। और लीजिए हमारी आइसक्रीम बहुत बढ़िया, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। और अब इसका सबसे ज़्यादा फेवरेट पार्ट है इसकी टेस्टिंग। मैं आपको इसे टेस्ट करके दिखाती हूँ। इसका टेस्ट इतना अमेजिंग, इतना शानदार है कि बस बहुत ही ज़्यादा लाजवाब। और मैंने इसे सर्व किया है गर्मा गर्म छोटे से मिनी Gulab Jamun के साथ। इससे इसका टेस्ट दोगुना हो रहा है, मतलब बहुत ही बढ़िया लग रही है। ठंडी ठंडी आइसक्रीम और गर्मा गर्म Gulab Jamun बहुत ही बढ़िया, बहुत लाजवाब है। और ये जो हमने बोल्स में सेट करी थी, ये देखिए ये भी अच्छे से सेट हो चुकी है। इसके ऊपर भी मैंने छोटे छोटे से मिनी Gulab Jamun गर्म करके रखे हैं और ये बहुत बढ़िया लग रहे हैं। तो फ्रेंड्स आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें, ये आपको बेहद पसंद आएगी।
और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ ट्राई करने के बाद पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें इसी तरह की और नई नई रेसिपीज़ देखने के लिए। और साथ ही में जो घंटी का बटन है उसे भी ज़रूर दबा दें, उससे क्या होगा कि हम जब भी नया वीडियो अपलोड करेंगे तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा।